दोस्तो इस दुनिया में कई जगों पर एक से बढ़कर एक खतरनाक खुल बने हुए हैं और कुछ तो इतने खतरनाक होते हैं कि उन पर चलना तो दूर की बात है उन्हें देखकर ही डल लगता है आज इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं ऐसे ही दुनिया के साथ सबसे खतरनाक ब्रिज जिने देखकर आपका दिमाग चक्रा जाएगा तो बने रहिए वीडियो के अंत तक अगर आपको उचाई से डल लगता है तो आप इस ब्रिज को पार करने से पहले दो बार जरूर सोच लीजिए इस पर चलने पर केवल एक मेटल की जाली ही आपको और आपके अगले कदम को 280 फिट नीचे की गाटी से अलग करती है 1620 फिट लंबे इस पुल के नाम पर जुनिया के सबसे लंबे सस्पेंशन प्रिज होने का गिनीज वर्ल रिकोर्ट दर्ज है दोस्तों क्या आप इस ब्रिज पर जाना चाहेंगे कमेंड बोक्स में जरूर बताएं नमबर दो पर है केरी का रेडे रोब ब्रिज उत्री आइललेंड यहाँ ब्रिज उत्री आइललेंड में अट्लांटिक महासागर पर बना हुआ है यहाँ भी समुद्र से लगबक सो फिट उपर जूलता है इस खतरनाक ब्रिज से समुद्र के बहत कूपसुरत नजारे देखे जा सकते हैं आपको बता दे कि इस ब्रिज को 350 साल पहले सेलवन मचौरो द्वारा पहली बार बनाया गया था नमबर तीन पर है सेसाना कलाव येरे तिबेतन ब्रिज इटली दूर से देखने पर यह ब्रिज एक मकडी के जाले की तरह दिखता है जो एक गाहरी कंठ में फेला हुआ है वास्तव में यह पूल तीन फूलो की एक स्रंकला है जिसमें छोटे-छोटे तक्ते लगे हुए है जो आपको नीचे गिराने के लिए काफी है अगर आप इस पूल को पार कर रहे हैं तो इसे पार करते समय मजबुत जूते और एक सीठ हानने स्पहनने होंगे जो एक ओवरहेट सुरक्षा केबल से जुड़ा हुआ होगा बता दे कि 100 फीट उपर इस पूल से निचे देखना एक बहुती रोमांच कारी अनुपव होता है और यह नाजुक पुल इतना अस्तिर है कि स्खराब मोसम के दोरान इसे बंद करना पड़ता है अगला नंबर है इसकाई ब्रीज रशिया दोस्तो रशिया में बने इस ब्रीज को दुनिया के सबसे उचे और खतरनाक ब्रीज में से एक माना जाता है दोस्तो हेरान करने वाली बात तो यह है कि इस ब्रीज की चोड़ाई आपकी बाहों की लंबाई जितरी है यहाँ ब्रिज आठ इस्टिल केबल्स के साथ सोची नेशनल पार्क की परवत संकलाओं के बीच से गिरा हुआ है इस ब्रिज को 2014 में सोची विंटर ओलिम्पिक के बाद परेटो को के लिए खोल दिया गया था बता दे कि यहाँ ब्रिज रशिया की सबसे उची बंजी जंपिंग करने की जगा के लिए भी जाना जाता है दोस्तो आप इस ब्रिज के बारे में क्या सोचते हैं कमेंड बोक्स में जरूर बताएं नमबर पांच पर है ताइपिंग ब्रिज ताइवान ताइवान के हरे परे पहाडी जंगलों में इस्तित ताइपिंग पृच को परिटो को के लिए 2017 में खोला गया था इस पृच को ताइवान का सबसे लंबा और सबसे उचा पुल बाना जाता है इस ब्रिज की सबसे खास बात यह है कि यहाँ ब्रिज बादलों से भी बहुत उपर बना हुआ है और इस ब्रिज से संसेट का बहुत खुबसूरत नजारा देखा जा सकता है नमबर 6 पर है टिटलिस क्लिफ वोक्स विजलेंड समुद्र तल से 9000 फिट की उचाई पर बना यहाँ ब्रिज 1500 फिट उचा है यहाँ ब्रिज इतना उचा है कि इस पर जाने पर यहाँ हवा कम हो जाती है और आप सास लेने में कमी महसूस करने लगेंगे इस ब्रिज से आप बव्य ग्लेशर का नजारा देख सकते हैं इस ब्रिज को यूरोप का सबसे उच्चा सस्पेंशन ब्रिज माना जाता है नंबर साथ पर है केपिलानू सस्पेंशन ब्रिज कनाडा वेंगुवर के उत्री पहाडों में केपिलानू नधी पर बने इस पुल को दुनिया के सबसे खतरनाक पुलों में से एक गिना जाता है स्टिल केबल से बने इस ब्रिज को मोल रूप से 1889 में एक विशाल गाटी में भांग की रस्ती वो देवदार के लकड़ों से बनाय गया था यहाँ पुल 450 फिट तक फेला हुआ है और करीबन 250 फिट उच्चा है इस ब्रिज से बहुत हैरान कर देने वाले और मन को रुमान्चित कर देने वाले नजारे देखे जा सकते हैं दोस्तो आप इन सभी ब्रिजेस के बारे में क्या सोचते हैं क्या आप भी इन खतरनाक ब्रिजेस पर जाना चाहेंगे कमेंट बोक्स में जरूर बताएं दोस्तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो के एक लाइक जरूर करें और ऐसे ही नोलेज से बरपूर वीडियो देखने के लिए लान बटन दबा कर हमारे चैनल को सब्स्राइब करके बेल आइकन प्रेस करने में मिलते हैं आगली वीडियो में तब तक के लिए गुड बाई